दोस्तों, पौधों पर mealybug का लगना एक बहुत बड़ी समस्या है। mealybug क्या करते हैं, चाहे आपके वो वेजिटेबल प्लांट्स हों, चाहे आपके वो फूलों वाले पौधे रहें या फिर परमानेंट कोई भी ऑर्नामेंटल प्लांट हो, लगभग सभी पौधों में आपको ये mealybug गर्मी के मौसम में तो बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं। ये सफ़ेद रंग के चिपचिपे कीड़े रहते हैं और चींटियाँ इन कीड़ों को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाती हैं और इनको पूरे गार्डन में फैला देती हैं। तो आज की जो ये वीडियो है ये mealybug कंट्रोल पर ही है। mealybug का कंट्रोल किस तरह से करें, mealybug का खात्मा किस तरह से करें ताकि ये दोबारा से हमारे पौधों पर अटैक ना करें। मेरे भी हालांकि एक अमरूद के पौधे में, हिबिस्कस के पौधे में उसकी जो कलियां हैं वो भी गिर जाती हैं mealybug के अटैक से। तो आज आपके साथ ये जो आप देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये बिल्कुल ऑर्गेनिक वे है, एक ऑर्गेनिक तरीका है इस mealybug को कंट्रोल करने का। क्या ये मैंने तैयार किया, किस तरह से इससे mealybug का सफाया होगा, आज की इस वीडियो में ये सब शेयर करूंगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगेगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं और देता हूँ आपको पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस mealybug को कंट्रोल को लेकर। ये देखिए, जैसे मैंने आपको बताया, मेरे अमरूद के पौधे में mealybug का जो अटैक है वो बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर देखिए आपको mealybug दिखाई देंगे। तो ये बहुत बड़ा एक रोल प्ले करते हैं। अगर आपके पौधे में कलियाँ बनती हैं, कलियाँ खिलती नहीं हैं, फ्रूट्स जो फ्लावर्स हैं वो फ्रूट्स में कन्वर्ट नहीं होते, इसके पीछे एक बहुत बड़ा हाथ रहता है इन mealybug का। यहाँ पर भी आप देखिए, ये पत्ती के पीछे की साइड में mealybug का अटैक हुआ है और गमले पर भी चींटियाँ बहुत सी घूमती रहती हैं। इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए सबसे पहले देखिए, यहाँ पर मैंने एक लीटर पानी लिया है। एक लीटर पानी के अंदर सबसे पहली चीज़ जो मैं ऐड करने वाला हूँ, ये देखिए, ये खट्टा दही है, जो पुराना दही रहता है, जिसको आप घर में कढ़ी के लिए यूज़ करते हैं। तो ये लगभग आठ से दस दिन पुराना खट्टा दही है, इसका आधा से एक चम्मच इस तरह से इसी पानी में हम इसको जो है वो दही को मिक्स कर लेंगे। कुछ इस तरह से ये हमारा जो इस पानी में जो है ये दही जो है वो धीरे धीरे मिक्स हो जाएगा। उसके बाद दूसरी जो चीज़ हमें इसके अंदर ऐड करनी है, ये देखिए, ये जो बॉइल्ड राइस रहते हैं घर में, जो हम चावल खाते हैं, उन चावलों को फर्मेंट होने के लिए मैंने कुछ दस दिन पहले छोड़ दिया था। ये दस से बारह दिन का रिज़ल्ट है। थोड़े से चावल, लगभग पचास ग्राम जो चावल रहते हैं, उनको इस तरह से दो सौ एम एल पानी के अंदर छोड़ दिया गया था। तो ये बहुत बढ़िया एक रोल प्ले करते हैं। ये इसमें अब बहुत ज़्यादा एक खट्टी सी स्मेल निकल कर आती है। ये इस चीज़ के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। तो यहाँ पर मैं ये राइस वाटर जो है इसका इस्तेमाल करने वाला हूँ। अगर आपने फर्मेंट नहीं किया तो आप दोनों चीज़ों को, दही को और इस तरह से जो चावलों का पानी रहता है, इन दोनों चीज़ों को एक साथ जो है वो फर्मेंट होने के लिए छोड़ दीजिए लगभग पाँच से सात दिन के लिए।
इसके अलावा आप तीसरी जो चीज़ यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं वो देखिए इस तरह से गार्लिक जो लहसुन रहता है घर में किचन में अवेलेबल रहता है, बिल्कुल ऑर्गेनिक, तो इसमें भी बहुत बुरी स्मेल रहती है जब इसको फर्मेंट होने के लिए छोड़ देना पड़ता है। तो इसकी पाँच से सात कलियाँ, दस कलियाँ आप इसमें मैश करके इसी पानी में छोड़ दीजिए लगभग पाँच सात दिन के लिए। उसके बाद आपको इन सभी चीज़ों को कुछ इस तरह से जो है वो अच्छे से मिक्स कर लेना है, बहुत बढ़िया से। मेनली जो ये लम्स रहते हैं इस कर्ड के अंदर, जो दही के अंदर लम्स हैं, ये बिल्कुल भी ना बचें। यहाँ पर इसको दही को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आप दही का इस्तेमाल नहीं करना चाहते, इसकी जगह आप छाछ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास बटर मिल्क हो उसका इस्तेमाल कीजिएगा। तो ये देखिए इस तरह से करने के बाद हमारा जो ये कुछ लिक्विड है कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अब इसको हमें पाँच से सात दिन के लिए जो फर्मेंट होने के लिए वो छोड़ देना है दोबारा से। दिन के बाद पूरी तरह से फर्मेंट हो जाए, आपको क्या काम करना है, इसके अंदर इस तरह से जो शैम्पू रहता है, किसी भी शैम्पू का आप इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि ये पौधे पर अच्छे से चिपक पाए, इसका जो स्प्रे है वो पौधे पर कुछ दिन के लिए स्टिक कर पाए। उसके लिए आपको लगभग एक एम एल या एक ग्राम के आसपास इस तरह से कोई भी शैम्पू जो रहता है उसको बीच में डिज़ोल्व कर लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये कुछ मैंने आज से दस दिन पहले जो रेडी किया था उसका ये रिज़ल्ट है। मैंने इसको स्प्रे बॉटल में अच्छे से भर लिया और इस तरह से थोड़ा सा इसके अंदर मैंने जो हैंड वॉश है वो भी ऐड किया है। आपको ऊपर की तरफ जो झाग है वो नज़र आएगी, वो इसी चीज़ की बनकर आती है। तो ये इस तरह से रेडी करके मैंने ऑलरेडी अपने पास रखा है। अब इसका हम स्प्रे करेंगे, फिर आपको जो रिज़ल्ट है वो शेयर करता हूँ। अच्छे से आपको प्रेशर बना लेना है इस प्रेशर बोतल से। बहुत से कमेंट्स आते हैं ये प्रेशर बोतल कहाँ से मिलेगी, तो ये बहुत ईजिली ऑनलाइन अवेलेबल रहती है। ये देखिए इसका इतना तेज़, आप जितना तेज़ हो सके उतना तेज़ प्रेशर शॉवर कीजिएगा और mealybug तुरंत से जो है वो गिरने लगेंगे। ये देखिए इस तरह से ये mealybug आपको हमारे ये हिबिस्कस के पौधे में भी नज़र आएगा और हिबिस्कस की जो कलियां पीली पड़ती हैं उसका एक बड़ा रीज़न रहता है ये mealybug. ये देखिए इस तरह से कलियां जो आपके पौधे में गिरती रहती हैं, इसका बड़ा रीज़न रहता है mealybug. तो इसको भी हम यहाँ से जो है वो बिल्कुल साफ़ कर देंगे इसी स्प्रे की मदद से। तो फिर से हम शॉवर अच्छे से जो है वो करेंगे, प्रेशर बनाकर करेंगे। जितना तेज़ प्रेशर रहेगा उतनी जल्दी ये mealybug जो है वो ख़त्म होने लगेंगे, बिल्कुल पौधे में से साफ़ सफाई होने लगेगी। तो ये देखिएगा इस तरह से आपको बिल्कुल नज़र आएगा। यहाँ पर भी देखिए छोटा सा अभी जो अटैक है वो शुरू हुआ है, तो बिल्कुल ये ख़त्म होने लगे। तो बस दोस्तों ये थी mealybug को कंट्रोल को लेकर एक वीडियो छोटा सा जो आपके साथ शेयर किया। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.